देखिए दोस्तों यदि आपके मोबाइल में BSNL की SIM है और वहाँ पे E लिखा आ रहा है यानि कि आपका NET नहीं चल रहा है देखिए YouTube ओपन करते हैं तो यहाँ पे YouTube ओपन नहीं होगा यानि कि NET नहीं चलेगा ठीक है देखिए यहाँ पेज भी ओपन नहीं हो पा रहा यानि कि इतनी सलो सर्विस है तो BSNL का 2G दिखा रहा है यहाँ पे E आ रहा है तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे आप अपने मोबाइल एक सेटिंग करके और अपने अप्शन दिखाई दे रहा है इसके उपर किलिक कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा SIM SIM कार्ड एंड मोबाइल यह उप्शन आई जाता है सभी के मोबाइल में उसके बाद में देखिए यहाँ पर SIM 1, SIM 2 तो जो हमने SIM डाल रखी ह यानि कि BSNL की SIM डाल रखे SIM 1 में उसके बाद में यहाँ पर नीचे आना है डाटा रोमिंग ओन कर लेजिए हर दम ठीक है और उसके बाद में यहाँ पर देखिए 2G ओनली दिखा रहा है ठीक है यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है आप इसको रहने दो यहाँ से करते हो तो यह यहाँ से कर लिजे उसके बाद में नीचे यहाँ पर एक option आता है यहाँ पर देखिए carrier लिखा है न सबसे नीचे यहाँ पर ठीक है BSNL mobile लिखा है इसके उपर टच करना है तो जैसे ही टच करते हैं उसके बाद में सबसे उपर automatic आता है ठीक है automatic selected तो इसको ओप कर देना है और उसके बाद में manual सर्च करना है ठीक है तो चलिए मैंने इसको off कर दिया उसके बाद में manual सर्च करते हैं तो जैसे ही सर्च करते हैं यहाँ पर बहुत सारे network आ जाएंगे 2G का भी 3G का भी 4G का भी 5G का भी दिखा रहा है और चलिए मैंने दुबारा से refresh किया देखिए यह मैंने यहाँ पर 3G सेलेक्ट करते हैं उसके बाद में थोड़ा से इंतजार करना है और यहाँ पर देखिए हमारा H पलस आ ठीक है अपडेट मांग रहा है YouTube तो चलिए इसको अपडेट कर देते हैं एप को यहाँ पर क्यूंकि अभी फास्ट इंटरनेट चलेगा देखिए यहाँ पर अपडेट भी देख सकते हो कितनी फास्ट चल रहा है देखिए मैंने कोई Wi-Fi से कनेक्ट नहीं कर रहा है सिर्फ BSNL की sim से मैंने चला रखा देख सकते हो आफ और यहाँ पर देख सकते हो कितनी फास्ट पेज खुल रहा है यहाँ यहाँ पर आप YouTube कैसे फटा में और यदि आपको कोई चीज समझ में नहीं आ रहा तो आप कोमेंट करके पूछ सकते हैं मैं आपकी कोमेंट का जरूर रिपलाई दूँगा ठीक है यहाँ पर देखिए कितनी फास्ट चल रहा है और उपर हाई स्पीड लिखा आएगा ठीक है तो दोस्तों उमीद है कि छो